हेलो स्टूडेंट, welcome back. उम्मीद कर रहा हूँ सब लोग यहाँ पे ठीक हो गए। आज अपना लास्ट पार्ट है, लास्ट चैप्टर्स का। यहाँ पे जो मैंने वादा किया था वो ख़त्म हो रहा है। जो मैंने बोला था कि मार्च से पहले ही ख़त्म कर दूंगा, बट यहाँ पे देख रहे हो फर्स्ट मार्च में ही मैं आपका पूरा पोर्शन जो इलेवेंथ स्टैंडर्ड का है एसपी का क्या कर रहा हूँ, कंप्लीट कर रहा हूँ। लास्ट पार्ट है, देखो ट्वेल्थ पार्ट अपन ने ट्वेल्थ चैप्टर्स अपन ने शुरू कर दिया था, Correspondence With the Statutory Authorities. उसके अंदर फर्स्ट पार्ट के अंदर ओवरव्यू कर लिया कि लास्ट चैप्टर्स के अंदर अपन ने क्या क्या पढ़ा था। लास्ट पार्ट के अंदर मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स क्या होता है, रजिस्टर ऑफ कंपनीज क्या होती है, आरओसी के क्या क्या ड्यूटीज है, आरओसी के क्या क्या पावर्स है, ऑब्जेक्टिव्स, अरे ऑब्जेक्टिव्स तो ठीक है, बट आपको शॉर्ट नोट के लिए भी ध्यान में रखना है, एग्जाम में आ सकता है। नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल क्या होता है, national company law appellate tribunal क्या होता है, security exchange board of India क्या होता है, वो अपन ने लास्ट वाले पार्ट्स के अंदर पढ़ लिया है। जिन बच्चों ने लास्ट पार्ट रिवाइज नहीं किया, डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दे के रखा है, जाके क्या कर सकते हो, रिवाइज कर सकते हो। लास्ट पार्ट शुरू करते हैं, लेटर्स, जो अपना लेटर्स वाला पार्ट है, प्रैक्टिकल पार्ट को खत्म करेंगे आज, ठीक है। Precaution to be taken by a company secretary while corresponding with the statutory authorities. पहला ही है प्रॉम्प्ट रिप्लाई। देखो ये वाले सब चीज़ जो अपन ने पहले भी पढ़े थे सब लेटर्स के अंदर, वापस से ओवरव्यू कर लेते हैं। जवाब क्या देना है, फटाफट देना है। आज सपोज कि कोई गवर्नमेंट ऑफिस का नोटिस आता है तो आपको पंद्रह दिन बीस दिन नहीं लगाना, विद इन थ्री फोर डेज में आपको क्या कर देना है, आंसर कर देना है। Secretary should provide a prompt reply to the any letters or inquiry received from the any statutory authority. Second is legal aspect. While replying to any letter received from the statutory authority, secretary has to ensure that all the legal formalities or provisions are properly followed. Whenever necessary, secretary should enclose the required documents and proof et extra. Suppose कि कोई क्वेरी आती है, या तो इनकम टैक्स से कोई नोटिस आती है, या तो आरओसी से कोई नोटिस आती है, आपको जवाब देना है, लीगल एस्पेक्ट बताना है। अगर कोई एडिशनल डॉक्यूमेंट्स का अटैच करना है वो रिप्लाई के साथ, वो भी क्या करना है, अटैच करना है। थर्ड है accuracy. All the information provided by the secretary to the authority should be true and accurate. Hundred percent सच्चा बताना है, कोई आपका इंटेंशन फ्रॉड वाला होना चाहिए नहीं वो रिप्लाई के अंदर। Clarity, while providing information or while replying to any queries, the secretary should convey the information in a precise, explicit and simple manner. मतलब जो भी इंफॉर्मेशन लिख रहे हो सिंपल शॉर्ट इंग्लिश में लिखना है। Brevity, care should be taken by the secretary while corresponding with the authority to the keep letter short and brief. मैंने तुम लोग को जस्ट बोला कि आपको लंबा चौड़ा रिप्लाई नहीं देना है, short and up to the point, जितना क्वेश्चन पूछा उतना आंसर देके क्या कर देना है, लेटर को खत्म करना है। कर्टसी दिखाना है, रिस्पेक्टेड सर, मतलब गुड इंप्रेशन हो रीडर के सामने अपनी। Every correspondence with any statutory authority should be a courteous, this create a good impression on the reader. देखते हैं कौन से कौन से स्पेसिमेन दिए आपको आपके पोर्शन के अंदर।
Now let us see few instances when the secretary has to correspondence with the few of the statutory authorities. Correspondence with the ROC for extension of time for holding annual general meeting. मतलब आप क्या कर रहे हो, कंपनी सेक्रेटरी की कंपनी के बिहाफ में लेटर लिख रहे हो कि भाई ड्यू टू सर्टन रीजन हम लोग क्या कर रहे हैं, आपको रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि हम लोग की जो एजीएम की डेट है क्या कर दो, एक्सटेंड कर दो तीन महीने तक, ठीक है। चलो, if a company can not hold its annual general meeting with the prescribed time limit, it has to seek an approval from the ROC for the extension of time of hold the annual general meeting. The ROC can give an extension up to three month. याद रखना, आप चार महीने के लिए जा सकते नहीं है, क्योंकि आरओसी के हाथ में कितना पावर है, तीन महीने का ही पावर है, उससे ज्यादा आरओसी के पास भी पावर नहीं है to conduct the to extend the AGM. Some of the reason why the company may not be able to hold its AGM on the, uh, on the time may be, क्या क्या रीजन दिया है यहाँ पे, most of the director are travelling and so can not be attend the AGM. मतलब बहुत सारे डायरेक्टर, सपोज कि तीन डायरेक्टर है, दो डायरेक्टर ट्रैवल कर रहे हैं, या तो strike by the employee for the last few months which has stopped all the normal activity of the company, या तो एम्प्लॉय स्ट्राइक पे बैठ गए हैं, धरना पे बैठ गए, उसके कारण एक्टिविटीज नहीं हो पा रही है। Third, raid by the authorities जैसे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट, या तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने रेड डाली है कंपनी पे, या तो fourth, annual financial statement not approved, not audited और incomplete audited due to the natural calamity loss of the financial data. जो लाइव एग्जांपल चल रहा है इस बार की बात करूं तो आरओसी ने तीन तीन या दो दो महीना क्या कर दिया, एक्सटेंड कर दिया है due to Covid. Covid is the natural calamity कि भाई बहुत सारे ऑडिटर ने अपना ऑडिट किया नहीं, या तो हाफ ऑडिट हुआ था, वो पर्पस के लिए आरओसी ने सामने से ही सबको जनरल अथॉरिटी दे दिया है, इवन दो एप्लीकेशन किए बिना, ठीक है। चलो, letter to the ROC for seeking extension of time to hold AGM, आपको लेटर हेड याद करके रखना है अनटिल एंड अनलेस आपको कोई स्पेसिफिक बोला नहीं है एग्जाम के अंदर। Phone number, website, email ID, reference number, register of companies, आपको डेट मेंशन कर देना, डेट का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Subject line, extension for time for holding eight annual general meeting. Yes, यहाँ पे आपको हाईलाइट करना है। फर्स्ट लिख के आओगे तो मेरे हिसाब से तुम लोग का कंसेप्ट क्लियर ही नहीं है। तुम लोग को मैंने पहले ही बोला था फर्स्ट एजीएम तो आपको nine month well sufficient time दिया है, बट आपको सब्सिक्वेंट एजीएम में मतलब सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, मतलब लाइफ की जो भी मीटिंग होगी, एजीएम होगी, उसमें ही एक्सटेंशन मिल सकता है। फर्स्ट एनुअल जनरल में एक्सटेंशन मिल सकता नहीं है। और क्यों नहीं मिल सकता, मैंने तुम लोग को वो भी बोल दिया है कि फर्स्ट एजीएम नाइन मंथ में करना है और सब्सिक्वेंट एजीएम छः महीने में करना है from the closing of the financial year. तो यहाँ पे गवर्नमेंट ने ऑलरेडी छः प्लस तीन करोगे तो ऑलरेडी एक्सटेंशन देके बैठा है, यहाँ पे एक्सटेंशन नहीं है, इसलिए यहाँ पे अगर आप मांगने जाओगे तो दे देती है, पर यहाँ पे तो कभी भी नहीं देगी। इसलिए यहाँ पे फर्स्ट मत लिखना, यहाँ पे सेकंड, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ जितना आप चाहे तो लिख सकते हो, बट हाँ फर्स्ट मत लिख के आना, अदरवाइज आपको एग्जामिनर स्मार्ट होगा, अगर उसको क्लिक हो गया वो तो कहाँ ना कहाँ आपके मार्क कट हो जाएंगे। D dear sir, the Companies Act 2013 section 96, वापस से सेक्शन लिखना है, एजीएम का सेक्शन 96 के अंदर दिया है, provide that every company other than the OPC, OPC का मतलब होता है one person company, shall in each year hold annual general meeting. Hence as per the act, company must hold its 8 annual general meeting on or before 30 September 2018 for the financial year ending 31 March 2018। मतलब जब से फाइनेंशियल ईयर क्लोज हुआ है 2018 का, उसके छः महीने में, छः महीना काउंट करेगा तो अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर, तो लास्ट डेट सितंबर से पहले एजीएम बुलानी पड़ती है। एज पर द क्या बोलता है, सेक्शन बोलता है। We are sorry to inform you that our employee have been on strike since 20 जून 2018 से, hence we have not been able to finalize our account on a time. Therefore, in the given circumstances, we are not in position to annual general meeting on or before the 30 September 2018. अभी ये गड़बड़ मत करना, 30 सितंबर के बाद लेटर नहीं लिखोगे, 30 सितंबर से पहले लेटर लिखोगे। इतना अक्कल लगाना, आप पहले एडवांस में जाओगे कि हम लोग की मीटिंग नहीं हो सकती ड्यू टू एम्प्लॉय स्ट्राइक पे बैठे हैं। Yes, We therefore request you to grant an extension of the 2 month for holding AGM that is up to November. मतलब सितंबर होनी चाहिए ड्यू डेट, बट हम लोग को दो महीने का एक्सटेंशन दे दो, कितना, अक्टूबर और नवंबर। We will be highly obliged if you grant a grant us the extension. हम लोग बहुत ऑब्लिगेट हो जाएंगे कि अगर आपने हम लोग को क्या कर दिया है, एक्सटेंशन दे दिया है। Thanking you your faithfully, company secretary क्या कर देगा, साइन कर देगा, और आपको एनक्लोजर में क्या अटैच करना है, copy of the annual report for the financial year previous year का, मतलब 16-17 का। सेकंड लेटर बोलता है letter to MCA for ticket raising और other services related to technical complaint. These days, companies have to file the various documents electronically with the MCA at its portal. However, many a time company find it difficult to upload or download the e-form or put a signature on an e-document at extra. In such instances, company has to raise a ticket with the MCA. Service request number SRN बोलते हैं उसको is generated, which is to be mentioned on the challan. Raising to ticket means informing a difficulty in uploading the e form. अगर सपोज के सपोज के आपने कोई पेमेंट किया या तो कोई सर्टन रीजन के कारण आपको टेक्निकल इश्यू आ रहा है अपलोडिंग के टाइम या तो फाइलिंग के टाइम, तो आप टिकट रेस कर सकते हो किस पे, एमसीए के पोर्टल पे। और ओवर एंड अबव आप लेटर भी लिख सकते हो जो यहाँ पे दिया है स्पेसिमेन। लेटर हेड आपके हिसाब से phone number, fax number, email ID, website, reference number और डेट तो लिखना ही है। वेब इंफॉर्मेशन मैनेजर आपको क्या कर देना है, लेटर हेड लिख देना है और उसका एड्रेस लिख देना है। Subject line difficulty in downloading the e form. यहाँ पे डिफिकल्टी क्या है, हम लोग एमसीए की साइट से फॉर्म डाउनलोड नहीं कर पा रहे, उसके लिए क्या है, कंप्लेंट के लिए आपने लेटर लिखा है। Dear sir, company need to file the form S S seven to intimate the register of company about the alteration made in our share capital. अभी सर ये क्या हो गया, ये समझ में नहीं आया। ये फॉर्म का नाम है कि अगर आपको शेयर कैपिटल के अंदर कोई भी चेंजेस करना है तो गवर्नमेंट को, एमसीए को, आपको आरओसी को कौन सा फॉर्म भरना है, S S seven. However, since our last two days we are unable to download the form, the system message state the file is damaged and it cannot be repaired. We are tired, tried our best to resolve the issue but failed. Hence, we request you to look into the matter at the earliest. Thanking you, your faithfully, company secretary. और एनक्लोजर में क्या लिखाना है, copy of the message as appearing on the website. मतलब वेबसाइट पे जो मैसेज आपको रहे उसका प्रिंट स्क्रीन अटैच करना है कि हम लोग क्या एरर फेस कर रहे हैं कि file is damage and can not be repair. ठीक है, थर्ड मैसेज है, थर्ड अपना लेटर्स है जो है reply to a complaint by the investor, कि भाई कोई इन्वेस्टर ने, शेयर होल्डर ने कंप्लेंट रेज किया है कंपनी के खिलाफ और कंपनी को क्या देना है, जवाब देना है। यस, चलो, Investor can complain to the company on a various ground like a non-receipt of the dividend notice or agenda of the meeting, annual report, etc. The company has to reply to all such complaint received by immediately. If not, investor may approach the stock exchange where the company's security are listed or SEBI, and they may raise a issue order to the company about the same. Company has to settle the issue by giving reply to the investor and SEBI or the stock exchange. Letter head आपके हिसाब से लिख लेना, phone number, website, email ID, reference number, mister Vaibhav Joshi जिसने कंप्लेंट रेज किया था भाई ने, ठीक है, कंपनी के खिलाफ, सेकेंड अक्टूबर डेट डाल देना, by register post AD, subject line non receipt of the annual report, कि भाई मिस्टर वैभव को क्या नहीं मिला था, एनुअल रिटर्न रिपोर्ट नहीं मिला था। Dear sir, we are in a receipt of your letter dated on 28 September 2018 regarding the non-receipt of the annual report. As per the Companies Act 2013, the company had sent by the post to all the member. मतलब कंपनी ने ऑलरेडी पोस्ट से भेज दिया था to all the member the notice of 8 annual general meeting along with the annual report well in advance as per the address on the record in the register of of member. मतलब आपका जो भी रजिस्टर ऑफ मेंबर में जो भी एड्रेस था, हम लोग ने नोटिस के साथ एनुअल रिपोर्ट भेज दिया था। It is unfortunate that you have not received the notice and annual report. Hence, we are once again sending you the same to the address mentioned in your letterhead. Your faithfully thanking you. Company secretary क्या कर देगा, साइन कर देगा और एनक्लोजर में एनुअल रिपोर्ट अटैच करेगा, सीसी में सेबी को भी क्या करेगा, मार्क करेगा। समझ में आ रहा है कि नहीं कि आपको नहीं मिला due to certain reason, I don't know क्या हुआ रहेगा, बट वापस से अगर आपकी रिक्वेस्ट आई है तो हम लोग वापस से क्या कर रहे हैं, लेटर्स भेज, अरे रिपोर्ट भेज रहे हैं आपको। और लास्ट है letter to the NCLT seeking extension of time to repay the public deposit.
चलो यहाँ पे देखते हैं अभी क्या है। लेटर हेड आपके हिसाब से लिख देना, phone number, website, email ID, reference number. किसको लेटर लिखना है आपको, एनसीएलटी को लेटर्स लिखना है। एड्रेस एनसीएलटी का आपके हिसाब से लिख देना। सब्जेक्ट लाइन क्या होगा, एक्सटेंशन और to time to repay the public deposit. की जो पब्लिक डिपॉजिट के फॉर्म में कंपनी ने पैसा उठाया था, सर्टन रीजन के कारण कंपनी में थोड़ा ऊपर नीचे हो रहा है और पेमेंट नहीं कर पा रहे, उसके लिए अपन रिक्वेस्ट कर रहे हैं किसको, एनसीएलटी को, हम लोग को थोड़ा टाइम देने बोलो और सेटलमेंट करवाओ किसके साथ, डिपॉजिटर के साथ। Dear sir, the company has accepted a deposit of worth rupees ten lakh on first Jan 2017। मतलब आज अपन लिख रहे हैं, लेट अपन ने लो डिपॉजिट कभी लिया था एक साल पहले, for a period of two years. The deposit are to be repaid on और बिफोर द थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2018। ये फ्यूचर की डेट होगी कि हमको थर्टी फर्स्ट दिसंबर से पैसे पहले पैसे क्या देना है, चुका देना है किसको, डिपॉजिटर को। However, as a company in a facing a several financial problem, company is unable to repay the deposit on the above mentioned date. मतलब कंपनी के अंदर वर्किंग कैपिटल या तो फिर सर्टन रीजन के कारण फाइनेंशियल मिसमैनेजमेंट चल रहा है या तो फिर फाइनेंशियल प्रॉपर प्लानिंग से नहीं हो रहा है, तो हम लोग क्या कर रहे हैं, आपको रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि क्या करो, थोड़ा टाइम दो हम लोग को पेमेंट करने के लिए। तो board meeting held on 29 September 2018 and pass a resolution for seeking an extension from the NCLT for a period of 2 months to repay the deposit. Therefore, we wish to seek an extension of 2 months to repay it. Copy of the petition is attached in the two set. We assure you that the company will repay the deposit on or before the 28 Feb 2019. Sir ये डेट कहाँ से आई, 31 दिसंबर के बाद दो, दो महीना जो एनसीएलटी ने दिया है, उसके बाद 28 Feb is the last date, जनवरी या फरवरी। ध्यान में रखना, 31 दिसंबर अगर 2018 लिख रहे हो तो 28 फरवरी 2019 हो जाएगी, जो नेक्स्ट ईयर की होगी। गेटिंग माई पॉइंट, 2019। Your faithfully company secretary क्या कर देगा, साइन कर देगा। एनक्लोजर में आपको copy of the board resolution attach करना है, पेटिशन अटैच करना है कि जो आपने सबमिट किया था एनसीएलटी को, और चलान फॉर फीस पेड वो भी क्या करना है, सबमिट कर देना है किसके पास, एनसीएलटी के पास। तो यहाँ पे अपना पार्ट ओवर होता है। पार्ट ओवर के साथ साथ आपका जो सिलेबस है वो भी क्या हो रहा है, वाइंडिंग अप हो रहा है। देखो मैंने मेरा जॉब कंप्लीट कर दिया, नाउ इज योर टर्न. आपको क्या करना है, पूरे पार्ट्स रिवाइज करने हैं अलोंग विथ ओसी का भी मैंने जो तुम लोग को दे के रखा है वो भी क्या करना है, रिवाइज करना है। कोई भी डाउट डिफिकल्टी हम लोग आपके लिए बैठे ही है, हम लोग बहुत टाइम लाइव भी आते हैं। आपके कोई भी डाउट डिफिकल्टी हो तो लाइव सेशन में आके आप क्या कर सकते हो, अपने जो भी क्वेरीज है सॉर्ट आउट कर सकते हो। तो अभी नाउ इज योर टर्न. अगर जिन बच्चे में अगर आपके कोई फ्रेंड्स लोग भी है, अगर उन्होंने क्लास ज्वाइन नहीं किया तो उनको खाली सिंपली अपना लिंक शेयर कर देना, उनको बोलना कि अभी क्लास ज्वाइन मत करें, क्योंकि यहाँ पे एक एक लाइन आपको पढ़ाया गया, इतना एफर्ट्स हम लोग आपके लिए कर रहे हैं, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट है। ऐसे भी नहीं कि आपके पास कोई चार्ज ले रहे हैं हम लोग, फ्री ऑफ कॉस्ट है। आप उनको अपने फ्रेंड को बोलो कि फ्री ऑफ कॉस्ट में यहाँ पे एक एक लाइन अच्छे से समझाया जा रहा है। अगर कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में डाल देना, हंड्रेड परसेंट ट्राई करूँगा कि आपके जो भी डाउट डिफिकल्टी है सॉल्व करने के लिए। Thank you you.
और ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए। और कोई डाउट हो तो बिंदास डाल देना कमेंट सेक्शन में लिए। टिल टाइम प्लीज़ चैनल के लिए अपडेट रहिए। Thank you so much.